नमस्कार, आप देख रहे हैं वीकली और मैं हूं आपके साथ प्रांजल आर्या। चीन के वुहान से फैली कोरोना महामारी का पूरे विश्व भर में प्रकोप बढ़ता जा रहा है। अगर भारत की बात करें तो भारत में भी इस महामारी ने जब से अपने पैर पसारे हैं तभी से सरकार ने लॉकडाउन की घोषणा कर सब कुछ बंद कर दिया। लेकिन लॉकडाउन 5.0 जिसे अनलॉक वन भी कहा जा रहा है, जो 1 जून से 30 जून तक लागू रहेगा, इसमें बहुत सारी चीजें बदली। इसके साथ ही काफी सारी छूटें भी दी गई। लेकिन इस कोरोना काल में भी धार्मिक परंपरा की पहचान जारी रहेगी। दरअसल पुरी में भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा नहीं थमेगी। सुप्रीम कोर्ट से मंजूरी मिलने के बाद, अनुमति मिलने के बाद आज मंगलवार यानी 23 जून को कड़ी शर्तों का पालन करते हुए पुरी में भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा निकाली जाएगी। आज सुबह से ही इस रथ यात्रा के लिए जो अनुष्ठान है, जो उत्सव है, वो शुरू हो चुके हैं। वहीं अगर अहमदाबाद की बात करें तो अहमदाबाद में भी भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा मंदिर परिसर में ही शुरू हुई। पीएम मोदी ने भी ट्वीट कर भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा के पावन अवसर पर सभी को हार्दिक बधाई दी। पीएम मोदी ने ट्वीट कर लिखा, मेरी कामना है कि श्रद्धा और भक्ति से भरी हर यात्रा देववासियों के जीवन में सुख, समृद्धि, सौभाग्य और आरोग्य लेकर आए। जय जगन्नाथ। वहीं आपको बता दें कि उड़ीसा के पुरी में भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा की तैयारियां जोरों शोरों से जारी है। इसके साथ ही रथ यात्रा के लिए मंदिर परिसर में जो पुजारी हैं वो लोग भी इकट्ठा होने शुरू हो गए हैं। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने भी अहमदाबाद में भगवान जगन्नाथ के मंदिर वो पहुंचे, वहां पर उन्होंने रथ यात्रा में हिस्सा लिया। आपको बता दें कि कोरोना महामारी के कारण ये रथ यात्रा मंदिर परिसर में ही हो रही है। इसके साथ जो सीएम है विजय रूपाणी, उन्होंने बताया कि हाई कोर्ट में जो सुनवाई है वो देर रात तक चली, लेकिन कोरोना के कारण उन्हें रथ यात्रा की अनुमति नहीं मिली। इसके साथ ही उन्होंने कहा, मैं मंदिर के ट्रस्ट और महंतों को धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने हालातों को समझा, साथ ही मंदिर परिसर में ही रथ यात्रा की व्यवस्था करी और इसके लिए मैं उन्हें धन्यवाद देता हूं। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार इस रथ यात्रा में 500 लोग ही शामिल हो सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने अपने आदेश में यह भी कहा था कि रथ यात्रा को केवल मंदिर सेवादार ही धकेलेंगे। साथ ही इस रथ यात्रा में केवल वही लोग शामिल होंगे जो कोरोना नेगेटिव हैं। फिलहाल के लिए हमारी इस खबर में इतना ही। और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए वीकली। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।